अगर आप भी जॉब के लिए कुछ इस तरह का सीवी बनाना चाहते हैं तो ये आप कैसे बनाओगे? इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन्स के अंदर प्ले स्टोर को ओपन करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है सीवी बिल्डर। इसको जैसे ही सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे करोगे तो यहाँ पे आपको resume पीडीएफ मेकर या फिर सीवी बिल्डर या ऐप दिखेगा। वैसे मैंने इस ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो वहाँ से भी क्लिक करके डायरेक्ट इस ऐप पे आ सकते हो। इस ऐप का जो डाउनलोड है वो 50 लाख प्लस है, तो यही ऐप को आपको डाउनलोड करना है। एंड ये डाउनलोड करने के बाद सिंपल इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करोगे तो कुछ इस प्रकार का आपको इस ऐप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे आप कॉर्नर में देखो तो एक प्लस का आइकन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है। एंड इसके बाद यहाँ पे प्रोफाइल नेम देना है, जिस भी नेम का आपको सीवी बनाना है उसका नेम डालना है। सो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। एंड उसके बाद नीचे यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे हमको एडिट का एक सेक्शन मिलेगा, यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद ये सारी स्टेप्स है जिसको हमको कंप्लीट करना है, तब जा कर के हमारा एक प्रोफेशनल जॉब के लिए सीवी तैयार हो जाएगा। सो यहाँ पे सबसे पहले हमको बेसिक पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको सबसे पहले एक फ़ोटो अपलोड करना है। जो भी आपका फ़ोटो हो यहाँ से अपलोड पर क्लिक करना है एंड जो भी आपका फ़ोटो वो चूज़ करना है। सो मैं यहाँ पे फ़ोटो चूज़ करता हूँ एंड उसके बाद इसको आपको एडजस्ट कर लेना है। एंड उसके बाद क्रॉप के आइकन आइकन पे क्लिक करके इसको आपको अपलोड कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे नेम डालना है, तो अपना फुल नेम यहाँ पे एंटर करोगे। उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर एंटर करोगे। एंड उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डालोगे। एंड थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पे resume हेडलाइन दे रहा है, सो इसको और नीचे लिंक्डइन ऑप्शनल ये दो है, इसको आपको छोड़ना है। एंड यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करना है एंड उसके बाद बैक आ जाना है। उसके बाद नीचे यहाँ ऑब्जेक्टिव का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये एक एडवर्टाइजमेंट हमको दिखा रहा है, तो इसके लिए सबसे पहले तो हम इंटरनेट ऑफ कर देंगे ताकि ये जो ऐड है, एड्स हमको दिखा रहा है, ये एड्स हमको डिस्टर्ब ना करे सीवी बनाते समय। सो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव खुल जाएगा और यहाँ पे हमको ऑब्जेक्टिव डालना है। तो ऑब्जेक्टिव आप अपने हिसाब से मैनुअली भी डाल सकते हो, लेकिन अगर आपको मैनुअली नहीं डालना तो यहाँ पे प्लस के आइकन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे इतने सारे आपको ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेगा। तो जो आपके वर्क के अकॉर्डिंग फिट बैठता है उसको आपको चूज़ करना है। सो मैं यहाँ से एक चूज़ करूँगा ऑब्जेक्टिव एंड उसके बाद सेव के आइकन पर क्लिक करूँगा, उसके बाद बैक जाऊँगा। उसके बाद यहाँ पे स्किल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्किल डालना है। अगर आपके पास कोई स्किल है तो यहाँ पे स्किल डालोगे। सो यहाँ पे मेरा फर्स्ट स्किल होगा वेब डिजाइनिंग, सेकंड स्किल होगा Front end developer and third होगा कम्युनिकेशन स्किल्स। आपका जितना स्किल्स होगा यहाँ पे आप फिल करोगे, उसके बाद सेव के आइकन पर क्लिक करोगे एंड उसके बाद बैक जाओगे। उसके बाद यहाँ पे एक्सपीरियंस का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करोगे। अगर आप फ्रेशर हो तो इस एक्सपीरियंस के ऑप्शन को इग्नोर करोगे, प्रोजेक्ट में जाओगे। लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस हो और आपके पास तीन महीना, छः महीना, एक साल, जितना बाकी जितना का भी एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस को यहाँ पे आपको फिल करना है। सो मैं यहाँ पे एक्सपीरियंस डाल देता हूँ, मेरा छः महीने का एक्सपीरियंस है। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस में कंपनी का नाम डालना है जहाँ से भी आपने एक्सपीरियंस लिया है। एंड यहाँ पे आपको डेजिग्नेशन डालना है कि आपका प्रोफाइल क्या था। हमने इसको स्टार्ट किया था 2023 और ये 2024 में ही हमने इसको लीव किया है। रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारा क्या था, वेब डिज़ाइनिंग। एंड उसके बाद यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद बैक जाएंगे एंड उसके बाद यहाँ प्रोजेक्ट के आइकन पे क्लिक करेंगे। अगर आपने कोई प्रोजेक्ट बनाया है सो प्लस के आइकन पर क्लिक करोगे, अपना प्रोजेक्ट नाम, role, duration and team size, project details. लेकिन अगर आप फ्रेशर हो तो इसको आप इग्नोर करोगे। अगर आपने प्रोजेक्ट बनाया तो इस प्रोजेक्ट में आप फिल करोगे, लेकिन हमने कोई प्रोजेक्ट नहीं बनाया सो इसको हम छोड़ेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे एडुकेशन में आएंगे तो यहाँ पे हम अपना एडुकेशन क्वालिफिकेशन एंटर करेंगे और ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहला हम अपना एडुकेशन क्वालिफिकेशन एंटर करेंगे, जिसमें सेकेंडरी यानी टेंथ का यहाँ पे हम डिग्री डालेंगे और ये टेंथ हमने किया है यूपी बोर्ड से। ग्रेड इसमें कितना है, सो इसमें हमारा 75% एंड इसका कंप्लीटेड ईयर 2018। सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, दूसरा क्वालिफिकेशन एंटर करेंगे, हायर सेकेंडरी, ये भी यूपी बोर्ड से। इसमें ग्रेड कितना है तो इसमें 77% एंड उसके बाद कंप्लीटेड ईयर 2020। उसके बाद फिर प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, तीसरा अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंटर करेंगे, web sorry B C A bachelor of computer application, bachelor of computer application degree है, यूनिवर्सिटी जामिया हमदर्द। इसमें कितना आया तो इसमें हमारा है 69% एंड कंप्लीटेड ईयर जो है हमारा 2023। सो हमारा यहाँ पे तीन एडुकेशन क्वालिफिकेशन वो हमने यहाँ पे डाल दिया। अगर आपका और भी क्वालिफिकेशन हो आप यहाँ पे एंटर करोगे प्लस के आइकन पर क्लिक करके, लेकिन मेरा तीन एडुकेशन क्वालिफिकेशन है मैंने एंटर किया, प्लस सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद बैक जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे एडिशनल पर्सनल इंफॉर्मेशन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको अपना एडिशनल इंफॉर्मेशन फिल करना है, जिसमें सबसे यहाँ पे पहले एड्रेस फिल करना है। सो एड्रेस फिल करूँगा अपना। उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज डालना है, कौन कौन सा लैंग्वेज आपको आती है। प्राइमरी लैंग्वेज मेरा हिंदी है, सेकेंडरी लैंग्वेज मेरा इंग्लिश है, और भी अगर आपको लैंग्वेज आता है उर्दू, तमिल, जो भी लैंग्वेज अगर आपको आता है उस लैंग्वेज को यहाँ पे फिल करोगे। लेकिन मुझे दो ही लैंग्वेज प्रॉपर आता है, हिंदी और इंग्लिश। एंड उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे। एंड ये वेबसाइट्स, Facebook, Twitter, ये सबको छोड़ना है। मैरिटल स्टेटस में आपको डालना है कि आप अगर शादीशुदा हो तो मैरिड डालोगे, अगर आप शादीशुदा नहीं हो तो यहाँ पे अनमैरिड फिल करोगे। उसके बाद नेशनलिटी में आपको इंडियन फिल करना है। एंड उसके बाद यहाँ पे रिलीजन में अपना रिलीजन डालना है, जो भी आपका रिलीजन हो। उसके बाद यहाँ पे जेंडर फिल करना है, पासपोर्ट को इग्नोर करके। अगर आपके पास पासपोर्ट है तो वहाँ पासपोर्ट नंबर डाल सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस है तो ड्राइविंग लाइसेंस भी फिल कर सकते हो, लेकिन उतना डिटेल डालने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद बैक जाएंगे। एंड अब यहाँ पर डिक्लेरेशन एंड साइन अपलोड करने का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पर डिक्लेरेशन देना है तो यहाँ पर डिक्लेरेशन आप खुद से भी लिख सकते हो, नहीं तो यहाँ पे प्लस के आइकन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक तीन डिक्लेरेशन लिखा हुआ है, जो आपके वर्क के अकॉर्डिंग सूट बैठे उसको आप चूज़ कर सकते हो। मेरे हिसाब से पहला बेस्ट है, मैंने चूज़ किया। उसके बाद नीचे देखोगे तो यहाँ पर सिग्नेचर डालना है, तो सिग्नेचर आप दो तरीके से डाल सकते हो। पहला तो अगर आपने सिग्नेचर का फाइल कहीं रखा है तो उसको आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो और उसके बाद इसको आप क्रॉप करके अपलोड कर सकते हो। नहीं तो दूसरा ऑप्शन ये है कि यहाँ पे साइन पे क्लिक करो और अपना सिग्नेचर यहाँ पे डिजिटली साइन करो एंड उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक करो। सो मुझे यहाँ पे डिजिटली अपलोड करना है सिग्नेचर, सो मैं यहाँ पे एंड ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद बैक जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको शो रिज्यूमी का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको 10 टाइप के फॉर्मेट मिलता है। जिस फॉर्मेट में आपको अपना सीवी डाउनलोड करना है और उस फॉर्मेट को आप सिलेक्ट करोगे। आप यहाँ पे क्लिक करके भी देख सकते हो कि कौन सा फॉर्मेट में किस तरह का आपका सीवी दिख रहा है। इस तरह से आप चेक कर सकते हो हर एक फॉर्मेट को। लेकिन जो मैं यहाँ पे सेलेक्ट करने वाला हूँ वो इस, इस फॉर्मेट को सिलेक्ट करूँगा।
एंड पीडीएफ के आइकन पर क्लिक करेंगे तो हमारा सीवी कुछ इस तरह का देखने को मिल रहा है। तो आप इस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से कुछ ही मिनटों में इस तरह एक प्रोफेशनल सीवी को डाउनलोड कर सकते हो और काफ़ी बढ़िया तरीके से इसको बना सकते हो। अगर आपको यह फॉर्मेट पसंद नहीं आ रहा हो तो दूसरा फॉर्मेट आप देख सकते हो, लेकिन यह फॉर्मेट यह फॉर्मेट मेरे को बढ़िया लग रहा है, सो मैंने इसी को सिलेक्ट किया। अब इसको डाउनलोड करने के बाद आ रहा है तो यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करें, डाउनलोड के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यह जो सीवी है वो हमारे फाइल में डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद बैक करेंगे, फिर एडिट के सेक्शन पर जाएंगे, शो रिज्यूमे पर क्लिक क्लिक करेंगे। उसके बाद जो रिज्यूमे आपको जो फॉर्मेट आपको पसंद आ रहा है उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से भी हम डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो पहला ऑप्शन ये है कि पीडीएफ में जाओ, देखो बढ़िया से, एंड उसके बाद अगर पसंद आ रहा है तो यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करो, डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करो, तब इस तरह से डाउनलोड हो जाएगा। तो दो तरीके से यहाँ से आप अपना सीवी को डाउनलोड कर सकते हो।